Hello Everyone, Welcome to Special Study दोस्तों आज के Special वीडियो में मुद्रा एवं बेंकिंग से बनने वाले जितने भी important questions है जो की अभी तक पिछली exam में पूछे जा चुके हैं उन सभी को इस वीडियो में cover करेंगे और दोस्तों बता दूं कि ये economics का बहुत ही famous chapter है अगर economics से question आता है तो इसी topic से question आता है ठीके और इस topic के बारे में 300 plus questions को करने वाले हैं लेकिन मैं ये एक वीडियो में नहीं करूँगा इन्हें में अलग-अलग part में ले के आउंगा क्योंकि अगर वीडियो लंबा हो जाएगा तो आप खुद भी देखना पसंद नहीं करोगे इसलिए मैं अलग-अलग part में ले के आउंगा और ये part 1 रहने वाला है तो चले शुरू करते हैं हमारा question number 1 है मुद्रा, स्वयम मुद्रा का निर्मान करती है या परिवासा किस ने प्रस्तुत की है तो जो मुद्रा है स्वयम मुद्रा का निर्मान करती है ये कता ने क्राउमर का ठीक है याद रखेगा option number 6 इसका सही answer होगा question number 2 है ग्रेशम का नियम निनमलिकित में से किस से संबंदी थे तो ग्रेशम का नियम जो संबंदी थे मुद्रा के प्रचलन से संबंदी थे अगला question है निनमलिकित में से कोन मुद्रा का कारे नहीं है तो निनम में से कोन मुद्रा का कारे नहीं है मुल्य का इस्तरी करन करना जो है मुद्रा का कारे नहीं है बढ़ते हैं आगे Question number 4 है एसी विदेसी मुद्रा जिसमें सीग्र पलायन कर जाने की प्रवत्ती हो क्या कलाती है तो एसी मुद्रा जिसमें की सीग्र पलायन हो सके एसी मुद्रा को हम बोलते हैं गर्म मुद्रा ठीक है? याद रखेगा Question number 5 है हवाला क्या है तो दोस्तों याद रखेगा जो हवाला है विदेशी मुद्रा का अवेद कारोबार है तो option number A सही answer हो जाएगा अगला question है hard currency से तातपरिया है तो hard currency से तातपरिय क्या है वह मुद्रा जिसकी आपूर्टी मांग के अपिक्चा कम हो ठीके मतलब कि जिसकी मांग ज़्यादा हो और आपूरती कम हो उसे हम hard currency बोलते हैं अगर soft currency की बात करें तो soft currency से क्या तत्वर्य है इसका just उल्टा जिसकी मांग कम हो और आपूरती ज़्यादा हो ठीके तो वहां मुद्रा जिसकी आपूरती मांग की अपिक्चा आधिक हो तो option number 20 इसका सही आंसर होगा अगला question है question number 8 जिस मुद्रा में भुकतान करने पर लेंदार कानूनी तोर पर स्विकार करने से इनकार नहीं कर सकता है उसे क्या काता है तो उसे काता है विदी ग्राई मुद्रा option number जो A दिया है इस question का सही आंसर हो जाएगा 9 number question है सस्ती मुद्रा से क्या अभी पराए है तो सस्ती मुद्रा से अभी पराए है देश की मुद्रा का अंतराष्टी बाजारों में आसानी से उपलब दोना जो option number A दिया है इस question का सही आंसर होगा आगे बढ़ते हैं question number 10 देखते हैं किन देशों की मुद्रा प्रायह hard currency होती है तो किन देशों की होती है विक्सित देशों की question number 11 है भारत की विधी ग्राई ये मुद्रा है तो भारत की विधी ग्राई ये मुद्रा क्या कलाती है रूपिया important question रहेगा आपकी exam के लिए आगे बढ़ते है 12 number question है सही कतन आपको बताना है 4 option दिये हैं तो इसमें से सही कतन कौन कौन से हो जाएंगे दोस्तो वहा मुद्रा sorry वहा मुद्रा जिसमें सीगर पलायन कर जाने की प्रवत्ती होती है heart money कलाती है तो ये सही कतन आपर वहा मुद्रा जिसकी अपूर्ती की तुल्ना में मांग लगातार अधिक रती है hard currency कलाती है तो ये कतन आपर सही है वहा मुद्रा जिसकी मांग अपूर्ती की तुल्ना में कम रती hard currency कलाती है तो यहाँ पर गलत हो जाएगा चोथा उप्सन दिया है वह मुद्रा जिसकी आपूर्ती अंतराष्टी बजार में मांग की तुलना में अधिक रती है सौप्ट करंसी कलाती है तो यह भी यहाँ पर सही हो जाएगा मतलब जो उप्सन नमबर B दिया है एक दो चार यह यहाँ पर सही हो जाएगा ठीक है बढ़ते हैं आगे कोश्चन नमबर 13 देखते है सरकार द्वारा पुरानी मुद्रा को समाप्त कर नई मुद्रा चलाना कलाता है तो सरकार द्वारा जो पुरानी मुद्रा को समाप्त कर नई मुद्रा का चलाना क्या कहलाता है तो ये कहलाता है दोस्तों वी मुद्री करण ठीक है और ये कई बार एक्जाम में पूछा गया है कोश्चन तो याद रखीगा 14 नमबर कोश्चन है बाजार के नियम के प्रस्तूत करता थे तो बाजार के नियम किस ने दिये थे 15 नमबर कोश्चन है तो मुद्रा संकुचन का कारण क्या होता है माल एवं सेवाव की पूर्ती की तुलना में मांग की पूर्ती में कमी जो अप्सन नमबर सी दिया है इस कोश्चन का सही आंसर हो जाएगा आगे बढ़ते है 16 नमबर कोश्चन है निन मलिकित में से कौन मुद्रा आपूर्ती नियंतरन में सहायक नहीं है तो कौन सी मुद्रा आपूर्ती नियंतरन में सहायक नहीं है मुक्त बाजार निती इसका सही आंसर होगा 17 नमबर कोश्चन है वह आवस्था जिसमें मुद्रा का मुल्य गिर जाता है और किमते बढ़ जाती है क्या कलाती है important question है काफी बार ये पूछा गया है तो उसको बोलते हैं मुद्रा इस्पिती ठीक है इससे question बनता ही बनता है आगे बढ़ते हैं 18 number question है अर्थी व्यवस्ता की वेसी इस्थिती जिसमें मुद्रा इस्पिती के साथ मंदी की इस्थिती होती है क्या कलाती है तो मुद्रा इस्पिती के साथ अगर मंदी की स्थिती होती है तो ऐसी इस्थिती को बोलते हैं इस्टेक फ्लेशन जो option number B दिया है इसका सही आंसर होगा 19. मुद्रा इस्पीती से बाजार की वस्तुएं क्या होती है तो मुद्रा इस्पीती से बाजार की वस्तुएं महांगी हो जाती है 20. लगातार बढ़ती किमतों की प्रकीरिया होती है तो लगातार बढ़ती किमतों की प्रकीरिया क्या कलती है छपाकर पाटते हैं इस युक्ति का उद्देश्य आर्थिक विका से परंतु यदि यहाँ विफल हुई तो इससे कौन से इस्तिती उत्पन्न होती है तो आगर यह विफल हो जाता है तो इससे मुद्रा इस्पिती की इस्तिती उत्पन्न होती है ठीक है तो कौन सा वर्ग है वो देंदार्ग ठीक है आजे बढ़ते हैं तो मुद्रा इस्पिती से लाबानवित होता है तो मुद्रा इस्पिती से सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है रिणी को ये भी काफी बार एक्जाम में पुछा गया है तो याज रखीगा 24 नमबर कोश्चन है मुद्रा इस्पिती की उच्च दर और बेरोजगारी की उच्च दर की एक साथ उपस्तिती को क्या काते हैं तो एक साथ उपस्तिती को बोलते हैं इस्टेकफलेशन अगला कोश्चन है 25 नमबर कोश्चन मुद्रा इस्पिती को इन में से किसके द्वारा रोका जा सकता है तो निन्मे में से बचत का वजट प्रत्यक्षे कराचान में व्रद्धी और सरकारी व्याय में कटोती करके मुद्रा इस्पिती को रोका जा सकता है तो इसका सही आंसर होगा इन में से सभी 26 HOWE तो इसका सही अंसर होगा उप्जन सी बढ़ते आगे 27 exactamente भारत में मुद्रा इस्पीती ग्याद करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है तो मुद्रा इस्पीती ग्याद करने के लिए थोक मुल्य सुचकांग का उपयोग किया जाता है अगला कोश्चन है भारत में मुद्रा इस्पिती मापी जाती है तो भारत में जो मुद्रा इस्पिती मापी जाती है वो मापी जाती है थोक मुल्य सुचकांग के द्वारा option number A इसका सही answer हो जाएगा 29 number question है मुद्रा इस्पिती की सुन्य दर उस वर्स में आवस्य माने जाती है जब तो कब माने जाती है वर्स के प्रत्यक सप्ता में मुद्रा इस्पिती की वार्षिक दर सुन्य हो तो जब मुदरा इसपिती की सुन्य दर्ण से उस वर्ष में अवस्य माने जाती तो अप्षन नमबर A जो दिया है इसका सही आंसर हो जाएगा 31 नमबर कोस्चन है मुदरा इसपिती को इस्थाई रूप से किस प्रकार नियंतरित किया जा सकता है तो किस प्रकार नियंत्रित किया जा सकता है मुद्रा आपूर्ति की व्रद्धी कर नियंत्रन कर ठीक है तो option number जो C दिया है इसका सही answer हो जाएगा 31 number question है निन्मलिकित में से मुद्रा आपूर्ति की सरवाधिक तरल माप है तो सरवाधिक तरल माप क्या है M2 sorry M1 इसका सही answer होगा option number A अगला question है 32 number question किस संगटक को मुद्रा आपूर्ति में विस्तरत मुद्रा कहा जाता है तो विस्तरत मुद्रा किसे कहा जाता है M3 को 33 number question है मुद्रा आपूर्ति की माप M3 में किसे सम्मिलित नहीं किया जासता है तो किसे सम्मिलित नहीं किया जाता है डाग खानों की मांग जमा ठीक है जो option number B दिया है इसका सही answer होगा 34 number question है मुद्रा इस्पिती कीस कारण से होती है तो जो मुद्रा इस्पिती है वो होती है मुद्रा पूर्ति में व्रद्दी से तो option number C इसका सही answer होगा 35 number question है किस घटक में भारत के विदेशी मुद्रा बंडार की व्रद्दी में प्रमुक योगदान दिया है तो किस ने दिया है रुपे का अव मुल्यन प्रत्यक्च और अप्रत्यक्च विदेशी निवेस और रुपे की पूर्ण परिवर्त नियता तो इसका सही answer होग option number D इन में से सभी 36 number question है देश के विदेशी मुद्रा बंडार में किस घटक को सम्मिलित किया जाता है तो विदेशी मुद्रा बंडार में RBI की विदेशी मुद्रा परिशंपत्या RBI के स्वर्ण भंडार एवं रुपे की पूर्ण परिवर्नित्या को सम्मिलित किया जाता है तो option number D इसका सही answer हो जाएगा बढ़ते हैं आगे 37 number question है भारती मुद्रा रुपे की आधिकारिक वी नीमय दर संबंदित है तो किस संबंदित है चुनी हुई विदेश मुद्राओं के समूँ से 38 number question है भारत में सरोपतम पत्र मुद्रा का चलन कब प्रारंब हुआ था तो कब हुआ था 1806 में और ये पूछा गया question है याद रखीगा 39 number question है भारत की विदेशी मुद्रा का सरवादिक भाग खर्च होता है तो सरवादिक भाग खर्च होता है पेट्रोलियम के आयात पर वपसन नंबर सी इसका सही अंसर हो जाएगा 40 number question देखते हैं काली मुद्रा की सबसे मानने परिभाशा है तो काली मुद्रा की सबसे मानने परिभाशा क्या कलाती है वहाँ आए जिस पर अप वंचन नहीं हो आए तो पसन नंबर डी इसका सही अंसर हो जाएगा 41 number question देख लेते हैं आव मुल्यन का अर्थ है तो आव मुल्यन सब्द का अर्थ क्या है आर्थ मुद्रा की तुलना में स्वादिसी मुद्रा के मुल्य को घटाना अप्सन नंबर इसका सही अंसर हो जाएगा 42 number question देखते हैं निनमलिकित में से कौन सा कतन सही है तो चौर अप्सन में से कौन सा कतन सही है आव मुल्यन से विदेशी बाजार में निर्याद सस्ता हो जाता है तो ये कतन सही है आव मुल्यन से घरेलू बाजार में आयात महंगा होता है तो ये दोनों कतन यहापर सही हो जाएंगे 43 number question है आव मुल्यन का उद्देश्य होता है तो आव मुल्यन का जो उद्देश होता है निर्यात को प्रोश्चाहित करना काफी बार ये पूछा गया कोश्चान है तो याद रखेगा 44 नम्मर कोश्चान है बुक्तान संतुलन के विपरित होने की दसा में निर्यमलिकित में से कौन सा कदम इस्तिती सुधारने में सायक होगा तो बुक्तान संतुलन के विपरित होने की दसा में निर्यम में से कौन सा कदम सुधारने में सायक करता है तो याद रखेगा आव मुल्यन इसका सही आंसर होगा 45 नमबर कोश्चन है अब तक भारती रुपे की कितनी बार आव मुल्यन किया जा चुका है तो कितनी बार तीन बार किया जा चुका है 46 नमबर कोश्चन भारती रुपे का सरुपतम की स्वर्स आउ मुल्यन किया गया था तो की स्वर्स किया गया था 1949 में पूछा गया कोश्चन है तो याद रखीगा 47 नमबर कोश्चन है भारती रुपे का आंतिम बार आउ मुल्यन की स्वर्स किया गया तो आंतिम बार आउमुल्यन किया गया था 1991 में अगला कोश्चन है 48 नमबर कोश्चन है कि स्वर्स भारती रुपे का दो चर्णों में आउमुल्यन किया गया तो दो चर्णों में आउमुल्यन कप किया गया था तो ये किया गया था 1991 में ठीक है उप्सन नमबर सी इसका सही आंसर होगा 49 नमबर कोश्चन है जुलाई 1991 में भारती रुपे के दो चर्णों में अवमुल्यन किया गया प्रथम चरण में भारती रुपे का अमेरिकी डालर में अवमुल्यन हुआ तो कितने पर्षेन हुआ था तो ये हुआ था 20 पर्षेन ठीक है 50 नमबर कोश्चन है बारती मुद्रा को पूर्ण परिवर्थनी बनाया गया तो कीज बजट में बनाया गया था 1993-94 के केंदरी बजट में बनाया गया था बारती मुद्रा को पूर्ण परिवर्तनी यो आगे बढ़ते हैं 51 नमर कोश्चन है रुपे को चालू खातों में पूर्ण परिवर्तनी कब घोशित किया गया था तो रुपे को चालू खातों में पूर्ण परिवर्तनी किया गया था 19 अगस्त 1994 को याद रखेगा important question है 52 number question है वर्तमान में भारत के वर्तमान में भारत में रुपे की पूर्ण वरीत्या परिवर्तनिया ता लागू है भुकतान संतुलन के किस खाते पर तो ये हुआ है चालू खाते पर option number 6 का सही answer हो जाएगा 53 number question है गिल्ट एजजबाजार की से संबन्दी थे तो जो गिल्ट एजजबाजार है वो संबन्दी थे सरकारिया प्रती भूतिया से ठीक है सरकारी प्रती भूतिया से तो याद रखेगा 54 number question है निर्मलिकित में से कौन सा बेंक भारत का केंदरी बेंक का है तो कौन सा बेंक है Reserve Bank of India इसका सही आंसर होगा option number D 55 number question है भारत का सबसे बड़ा टेंक है तो भारत का सबसे बड़ा जो टेंक है वो है भारती Reserve Bank important question है कापी बार ये देखने को मिला है 56 number question है भारत में किसे बेंकों का बेंक कहा जाता है तो बारत में बेंकों का बेंक कहा जाता है भारती Reserve Bank of India को तो option number A इसका सही आंसर होगा 57 number question देखते है बेंक की नई साखाए खुलने के लिए किसके द्वारा लाइसेंस दिया जाता है तो बेंकों की साखाए खुलने के लिए RBI के द्वारा लाइसेंस दिया जाता है important question रहेगा आपकी एक्जाम के लिए 58 number question है RBI का मुख्याला है कहां पर रिस्तिते तो RBI का जो मुख्याला है वो है मुंबाई में ठीक है और इसकी स्थापना कभूई थी 1935 को 59 number question है भारती Reserve Bank का कारे नहीं है तो 1935 में से कौन सा भारती Reserve Bank का कारे नहीं है निर्यात करताओं को रिंड देना ये RBI का कारे नहीं है तो दोस्तों उम्मीद है कि सभी question आपको अच्छे लगये होंगे ठीक है न ये part 1 था और भी part आने वाल है तो वीडियो को continue देखेगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजगा चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजगा साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजगा बेल आइकन को प्रेस करोगे तब ही मेरा नेक्स्ट पार्ट आपको टाइम पर मिलेगा तो इंपोर्टेंट है सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेश करना और आपको मैं बता दू के मैंने इंडियान जियोग्राफी और इंडियान पॉलिटी को कम्प्लिट MCQ के रूप में टॉपिक वाइस कवर किया है अगर उन वीडियोज को आप देखना चाते हो तो उपर देगा आई लिंक पर जाकर उन वीडियोज को जरूर देखेगा ठीक है तो चले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट में जब तक के लिए जैहिन आल्दबेश्ट